नमस्कार दोस्तों आपका बहुत बहुत श्वागत है आपके अपने चैनल सक्सेश प्लेस में इस बीड़ी में हम बात करेंगे दो ऐसे बहतरीन सेर के बारे में जिसमें आप अगर इन्वेस्ट करते हैं निस्चित रूप से आपको लॉंग टर्म में एक अच्छा मल्टी ब य्दॉस का ग्रोथ किस तरह से है और किस प्राइस पे अपको इंबेस्ट करना है तो सारीव को इस वीडियो कंप अगर आपको आधै़ वीडियू को देखने तो आपको आपका ही होसो ने आ इन घर भीम चैननल इसेजन कपनी का जो मार्केट केप है वह 13,000 क्रोड है, एक mid-cap company है, कपनी का जो dividend deal है 0.24% है, कपनी का जो return on equity है, 6% का है मात्र, कपनी का जो return on capital implied है, मात्र 6% का, promoters holding 64.8% है, और कपनी का जो debt to equity ratio है, मात्र 0.12 है, कापी अच्छा है, और कपनी का जो प्राइस है, कापी अच्छे price में का 2.92 टाइम्स है अर्निक परसेर 18.7 का है तो काफी अच्छे अर्निक परसेर भी है कपरी का और इंडस्ट का पी 39 का है जबकि इस्टॉक का पी 53 है तो थोड़ा सा महगे पी पर मिल रहा है अब जो मेन हमारा परामीटर से उसको देखते हैं डेट विक्योटिव काफी कम है कमपनी के पास जो रिजर्व है देखते हैं 4,500 क्रोर का रिजर्व है कमपनी कमपनी है बारे में जो बिसेश हम इनफॉर्मेशन देना जाए तो यह इसकी जो के डिला हेल्थ केर है इसकी पैरेंट कमपनी है तो कि काफी एक बहतरीन फार्मा स्टॉक्स है जिसमें हमने की इस कंपनी की पैरेंट कंपनी है अगर कंपनी के प्रोज की बात करें तो देख सकते हैं जो प्रोज जो वेबरेबल छीज है कंपनी रिडूस का प्राफडो वो अल्मोज डिट फ्री है, कपनी का जो CGR है, देखते हैं, 20% के CGR से कपनी ग्रू कर रही है, और कपनी जो healthy dividend भी देख रहा है, 21% का, महीं कौन्स की बात करें हैं, तो जो stock जो book value के 2.92 टाइम्स है, ऐसे भी FMCG और इस related product जो भी कपनी मनाती है, उसके आपको price जो है book value से का काफी high ही दिखेंगे, इस company का काफी कम है, अब equity, return on equity थोड़ा सा lower रहा है, और promoters थोड़ा सा holding decrease हुआ है, यह कोई matter नहीं काता है, क्योंगे promoters holding काफी ज़्यादा है, 60% से भी above है, तो इतना matter नहीं करता है, promoters का holding थोड़ा सा decrease करने से, अगर बात करें quarterly result का, तो quarterly result देखते लगातार improve हुआ है, तो यहाँ पर देखते हैं, पहले कपड़ी थोड़ा से यहाँ पर जो pandemic आया था, उसके काइनल loss पर चली गई थी, और यहाँ पर काफी अच्छा सुधार हुआ है, और profit में लगातार यहाँ पर jump देखने मिला है, मार्च वाटर में 133 क्रोर का profit हुआ ह जिससे की share price में जल्द ही आपको तेजी देखने मिल सकता है, यहाँ पर देखते हैं, मार्च 2021 में थोड़ा सा profit decrease हुआ है, और आल नहीं तो company का देखते है, financial जो trend था वो लगातार increase हो रहा था profit, company का profit लगातार increase हो रहा था, थोड़ा से spend week के आने से company के profit में थोड़ा सा decline द जो की बढ़ करके होगे 860 करोड का, तो company लगातार अपने sales को भी increase कर रही है, company लगातार अपने profit को भी increase कर रही है, बैलेस एट की बात कर रहा है, company का balance एट काफे solid है, company का जो reserve है वो लगातार increase हो रहा है, देख सकते हैं, 103 करोड था, यहाँ से increase होते हुए, company का reserve है, 4500 करो हो चुका है, company के उपर पहले कोई date नहीं था, थोड़ा से यहाँ पर date increase हुआ था, लेकिन फिर से company अपना date reduce करके मातर 550 करोड पल आ चुका है, तो बहुती कम date है company उपर क्योंकि अपना date को कम किया है, जहाँ 1500 करोड का date था, वहाँ मातर 550 करोड का date बचा है, तो मातर 3 साल म हो सकता है, company बिल्कुल date free हो जाए, फिर आपको इसमें एक जवरदस्त rally देखने मिलेगा, ICB company का जो promoters है, वो काफी strong है, क्योंकि Canada Healthcare इस company के promoters है, और company अच्छा खसा business कर रही है, तो नहीं चलता है, फिरी cash flow, company का cash flow भी रिक्सने positive हो सकता है, तो हर parameters पे company काफी solid है, return capital implied भी काफी भेतिन हो आगा था, यह decrease के होगा, क्योंकि Canada Healthcare से separate होगा, पहले दोन एक साथ था, अब यहाँ पर दोनों डिमर्ज हो चुका है, यहाँ पर आपको थोड़ा सा return capital implied जो कम देखने मिलता है, वहीं promoters के stake की बात करें, जो shareholding pattern है, promoters का stake यहाँ पर काफी सालों से constant लगबग 3-4 सालों से, और वहीं FIs के stake की बात है, 2.76% FI का stake है, और DIY का stake 24.96% है, और public का stake इसमें 7.46% है, तो यह overall कमपनी का financial जो trend है, वो काफी बहतरीन रहा है, तो आप इस कमपनी को हर गिराबट में buy कर सकते हैं, अगर हम return की बात करेंए, कमपनी हमेशा positive return दिया, अप 4.65 पाइसा अब था, यह से एर, और अगर हम long term में बात करेंए, कम सकम एक साल, तो 1 year में देखते हैं, 62% है, 5 years में 173%, maximum year में 945% का यहां पर दिया है, मातर यहां देखते हैं, 2009 से यह stock अपलब्द है, और यहां से 2009 से अभी तक में 945% का return दिया है, एक MCG sector का यह stock, और company जै रैली देखने मिलेगा, साथ-साथ FMCG sector में अभी रैली नहीं आया है, आखर रैली आता है, तो निश्यत है कि यह stock में और जबरदस्तेजी आपको देखने मिलेगा, तो यह एक बहतरीन stock है, जिसमें आपको हर गिरावट में buy कर सकते हैं, यहां पर देखें, किसी भी गिरा बाटा है, आप इसको buy कर सकते हैं, आप देखें, दूसरा जो stock है हमारा, वो है बरून बीहबरिज, यह भी FMCG sector से है, और यह stock आज 6% का रैली किया है, 1126 रुपेज का current price है, और यह stock भी हमेशा positive return दिया है आपको investor को, one year में बात करें, 70% का return, five years में बात करें, 245% का return, और maximum बात करें, तो यह अभी 2017 में ही company list हुआ, 2017 मात्र जो है company का list होना, 2017 में list हुआ है, तो आप देखेंगे, तो काफी बहतरी, 308% का return, मतब लगभग 300% का return है, लगभग 4 साल में, तो हर साल company अच्छा खासा wealth create करके दिया है, अपने investor को अभी इसमें, एक जो rally आना बाकी है, अगर वो rally आता है, तो फिर यह stock और यहां से अच्छा खासा return अपने investor को देगा, वह कपरी के financial trend की बात करें, तो कपरी का financial trend भी काफी solid है, कपरी का market cap है, 30,000 crore का है, और कपरी का जो PE है, अभी 75 का है, जो कि industry के पीसे काफी महगे पीपे यह stock मिल ला है, तो जो अच्छे stock है, वो आपको ज्यादा तर महगे पीपे मिलेगे, और जो promotors holding का 66.4% है, return on equity 11% है, return on capital applied, वो भी 11% के आसपास है, कपनी dividend भी पे करते है, 0.32% का dividend yield है, और कपनी में जो promotors holding कोई भी share please नहीं है, तो यह बहुत ही important rule play करता है, वह कपनी debt to equity बात है, थोड़ा debt to equity इस कपनी का high है, 0.91% इसका debt to equity है, और वहीं कपनी के ऊपर जो total rate है, वो 3200 का है, और कपनी जो reserve रखता है, 3200 का कपनी के पास reserve भी है, तो reserve और debt दोनों लगभ़ा भी equal है, और company की बात करें तो जो business है, company का वो काफी बहतरीन है, काफी solid business है, company काई सारी franchise यां रख रखी है, देखते हैं, MNC company का pizza hut, KFC, cream bell, costa coffee, और ये Pepsi को की एक बहुत बड़ी franchise company है, और देखते है, Pepsi को जो खुद में एक brand है, उसकी सबसे बड़ी franchise company है, तो काफी बहतरीन business है, इस company का, आप इसको हर गिरावट में buy करते हैं, invest करते हैं, काफी अच्छा return मिलेगा, अगर इसके pros और cons की बात करे हैं, तो company जो है, बहुत बहतरीन CGR के साथ, 30% का CAGR है, उससे आपको 20% का CAGR भी मिलता है, तो वो काफी बहतरीन है, और यहां तो 30% का CAGR दे रहा है, जो कि industry में highest CAGR है, और company जो अच्छा खासा dividend भी पेकिया है, 17% का dividend है company का, 70% dividend पेकिया है, और सबसे इसमें जो cons है, वो है क यह अपने book value से 8 times पर यह company trade कर रहा है, जबकि आपको जाइड़स healthcare मातर 3 times पर धा, यह ज्यादा expensive stock है, तो अच्छे stock जितने भी रहेंगे, वो ज्यादा expensive है, आपको मिलेंगे, और company में promoter stake थोड़ा सा decrease हुआ है, लेकिन company promoter stake काफी ज्यादा है, तो हमें कुछ ज्यादा इ यह भाव है, promoter stake 5% से, गिरने से कोई खास फर्क परने बाला नहीं है, अब sales की बात करें, कपरी का जो sales है, वो देख लेते है, कपरी का sales जो है, 2000 पर उरक था 2008 में, और company का sales लगातार यहाँ पर देखते है, increase हो रहा है, थोड़ा से quarter basis, थोड़ा से increase decrease देखने मिलेगा, क्य business पूरी तरह से बंध है, तो काफी ज्यादा प्रभाव परना चाहिए, लेकिन यहाँ प्रभाव आपको उतना नहीं देखाएगा, साथी साथ, जो गर्मी के मोसम होते हैं, उसमें ज्यादा इसके product use होते हैं, उसके कारण भी देखते हैं, एक बार आपको इसमें गिरावर देखने मिलेगा, क्योंकि उस समय जो बारिस का मोसम होता है, जो ठंडी का मोसम होता है, तो हम जो colding है, उसमें का कम use करते हैं, जिसके कारण से profit में गिरावर देखने मिलेगा, और अगले ही quarter जैसे यहाँ गर्मी का मोसम आता है, आप profit में जवरदस जम, तो इस बात को पहले loss में थी, कंपनी महां से profit में आई, कंपनी का लगातार देखते हैं, यहां से 2017 से लगातार profit jump, यहां पर दो साल से pandemic है, मदब 2020 से ही pandemic है, तो पैंडमिक लगाने थोड़ा सा profit में decline देखने मिला है, जो कि हर कंपनी के साथ जिसका भी business प्रभावित हुआ है, उसमें आप जो एक बहत्री financial parameter है, कंपनी का balance sheet, कंपनी का balance sheet में reserve की बात करते हैं, तो देखें, पहले reserve तो यहां पर decrease हुआ, लेकिन 2016 से देखते हैं, तो reserve लगातार increase हो रहा है, कंपनी का लगातार increase, कंपनी का जो date है, वो देख लिए जिए कंपनी का date यहां पर पहले जो था, वो increase हुआ, फिर increase हुआ, फिर increase हुआ, यहां पर 2019 के बाद फिर सर्ट decrease हो रहा है, direct, तो कंपनी अपना date भी लगाता हुआ यहां पर, पिछले साल से decrease कर रहा हुआ है, तो कंपनी के उपर जो थोड़ा सा कंपनी को पर डेट है अगर यह कंपनी अपने डेट को रिमूव करता है तो निस्त आपको काफ़ी जवर्दस्त इस स्टॉक पर तेजी देखनी मिलेगा लेकिन कंपनी का बिजनेस जो है काफ़ी बहतिन है क्योंकि कंपनी जो सबसे बड़ी फ्रैंचाइजी है पैपसी को की जो की काफ़ी ज्यादा प्रोडेक्ट यूज होते हैं तो दोस्तों यह थे दोनों स्टॉक जिसमें आपको हर घिरावाट में इंबेस्ट करना चाहिए आप देखिए दोनों स्टॉक के हम टेकनिकल चार्ट को दिखाते हैं बरून बिहेबरिज का टेकनिकल चार्ट 2017 में कं चार्ट देखिए खितना सॉली रहे लगा थार कंपनी जो एक न्यू पर न्यू हाय बना रहा है कि यहाप कंपनी मात 500 रुपिय से 240 रुपिय मिल रहा था 240 से यहाँ पर देख लिए लगभग 1150 पहुच चुका है मतलब 4 टाइम से ज्यादा का रिटर यही चार्ट पर आप जब देखते हैं तो आपको सारा चीज एक तरप सॉलीड देखने बिलता है यह चार्ट पर जवाब देखते हैं तो हर चीज आपको परफेक्ट दिखता ह यहाँ पिछले चार साल में चार गुना से भी जारा किया है क्योंकि 500 से नीचे था और चला कि 1150 लगभग यह फिर लगा चुका है तो फोर टाइम से भी जादा लगभग 5 टाइम के एक्क्वल कर चुका है पिछले तीन से चार साल में यह स्टॉक वहीं जाड़ा से वेलने इंवेस्ट कर सकते हैं और वहां से यह स्टॉक जो काफी बहतरी मुवमेंट अब किया है तो दोनों स्टॉक काफी बहतरी है टेकनिकल चार्ट पर देख से कितना सॉलिड चार्ट है हमेशा यह इसी तरह से स्टॉक चलना चाहिए जो स्टॉक डैरेक्ट यह उपर चलता है इस तरह से डारेक्ट ऊपर चलते जाता तो गिरावट की संभावना भी उतनी ज़्यादा होती है इस तरह से चलता है और यह हमेशा एक हाईयर लो बनाया देखते हैं यहाँ पर जो भी लो बना सारा लो हाईयर बना यहाँ पर भी जो लो बना तो दोनों एक्वल लो है मतलब लो जो है ब्रेक नहीं किया तो काफी स्ट्रॉंग स्टॉक है टेक्निकल चार्ट पर भी फंडार प्रेटली भी थोड़सा बरून भीहबरिस पर डेट है उस पर आपको ध्यान रखना है डेट जैसे कंपनी रूब करता है कंपनी एक रॉक्ट बन जाएगी डेट इतना भी